Hi everyone, welcome और welcome back to my channel. मेरा नाम है मिताली और आप देख रहे हैं revive lifestyle with VM का एक नया वीडियो।
मैं गई हूँ इस संडे old Rao hotel. जो लोग दिल्ली एनसीआर में हैं, धारूहेड़ा, भिवाड़ी, अलवर से लगे हुए हैं तो उनको पता ही होगा कि Old Rao की अलग अलग ब्रांचेस हैं। मैं जिस होटल में आपको लेके जाने वाली हूँ ये काफ़ी फेमस और पुराना होटल है, लेकिन जिस ब्रांच में मैं आज गई हूँ यहाँ पे ये रिनोवेट किया गया है इसको। आज हम इस वीडियो में देखेंगे Old Rao का इंटीरियर, इसका फूड, क्योंकि हम फर्स्ट टाइम गए हैं यहाँ पे। इससे पहले उस बहुत पहले जब मैं आई थी तो ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं था और एक ढाबा टाइप का था, बट अभी काफ़ी चेंजेस हुए हैं इसके इंटीरियर में। तो चलिए आज चलते हैं Old Rao और इसको रिव्यू करते हैं। बने रहिए मेरे साथ तक, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आपके घर पे कभी गेस्ट आते हैं आप, या फिर संडे को आप अपनी फैमिली को लेके घूमने फिरने जाना चाहते हैं, तो ये जगह आपके लिए एक फ़न लविंग प्लेस होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। खाने पीने के शौकीन लोगों को ये प्लेस बहुत ही रास आने वाली है। जैसे कि आप जानते हैं कि दिल्ली वालों को खाने का बड़ा शौक़ होता है और हम हर वीकेंड एक ना एक स्पॉट ढूंढ ही लेते हैं जहां पे हम अपना संडे सैटरडे एंजॉय कर सकें। ये होटल जो है दो फ्लोर्स में बना हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ सीढ़ियाँ गई हैं और नीचे की तरफ भी लोग बैठे हुए हैं। अगर आप कोई पार्टी वगैरह प्लान कर रहे हैं तो भी आप यहाँ पे पूरा बुक कर सकते हैं। जैसे कि अभी हम लोगों को ऊपर में स्पेस नहीं मिला क्योंकि वो पूरा पार्टी हॉल बुक था और इसलिए हम नीचे आके बैठे। डाइनिंग एरिया इन्होंने काफ़ी चेंज किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं पीछे कुछ चेयर्स वगैरह इन्होंने रिनोवेट की हुई हैं, पूरा लेके आए हैं। अभी हमने फटाफट ऑर्डर किया अपना, और रेट की बात करें तो जेन्युइन था, मतलब नॉर्मल रेट्स हैं। अगर आप इंटीरियर को देख के लगता है ना कभी-कभी ज़्यादा हाई फाई होटल होगा, तो ऐसा नहीं था। इसने अपना पुराना जो है ढाबे वाला सिस्टम मेंटेन करके रखा है, या ये कह लें कि अभी अभी खुला है तो थोड़ा सा इसने रेट कम रखे हैं, आगे का मुझे नहीं पता। अगर आप खाना खाने जा रहे हैं और अगर पहले कुछ स्नैक्स लेना चाहते हैं तो पहले आप फटाफट अपने लिए स्नैक्स ऑर्डर कर दें, क्योंकि खाना आने में यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है। हमने यहाँ पे ऑर्डर की कोल्ड कॉफ़ी, एक चाय, ग्रिल्ड सैंडविच, जो कि ये यहाँ पे आप देखोगे हम चेंज करवा रहे हैं, गलती से हमारे पास प्लेन सैंडविच आ गया था। Then हमने ऑर्डर करा चिली पनीर, और उसके बाद ना यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है तो क्योंकि अभी स्टार्ट हुआ है तो बहुत सारे लोग आ रहे हैं विज़िट करने के लिए, तो you have to patience रखना पड़ेगा थोड़ा सा कि अच्छा फूड खाना है तो थोड़ा सा बैठिए आराम से। तब तक हम कर रहे थे फ़ोटो सेशन एंड ऑल, और फिर हमारा सारा खाने का सामान आ चुका था। एंड लिटरली अगर टेस्ट की बात करें तो Old Rao will never disappoint you, और या फिर ये कह लो कि दिल्ली के जयपुर साइड के जितने भी ढाबे हैं आपको कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करेंगे अपने टेस्ट से। ये बहुत ही टेस्टी था। वीकेंड अगर आप एंजॉय करने आ रहे हैं यहाँ पे मॉर्निंग इवनिंग 24 घंटे ये खुला रहता है। और फैमिली के साथ आ रहे हैं तो बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी अच्छी एक्टिविटीज़ करने के लिए यहाँ पे चीज़ें हैं बाहर, जो कि मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पहले मैं आपको इसका मेन्यू बता देती हूँ कि मेन्यू में यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आपको मिलेंगी उसके रेट के साथ में। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। खाना पीना करने के बाद में अब मैं आपको बताती हूँ बाहर यहाँ पे कैसा है। मुझे तो यहाँ से आने का मन ही नहीं कर रहा था एंड we have decided कि अगर हम किसी संडे कहीं नहीं गए तो हम Old Rao ज़रूर जाएंगे। मेरे घर से बहुत पास है, स्पेशली अगर मेरे घर में कोई गेस्ट आने वाले हैं तो मैं आपको तो ज़रूर लेके जाऊँगी। तो आप रेडी रहिए ये Old Rao घूमने के लिए मेरे साथ में। और टेस्ट की बात करें तो दिल्ली का जो स्वाद मिलेगा ना आपको वो यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप भी बड़े खुश हो जाएंगे। अभी आपको बताती हूँ कि यहाँ पे ना एक्टिविटीज़ क्या क्या आप कर सकते हो। ये देखिए, यहाँ से स्टार्ट होता है। यहाँ पे आपको सबसे पहले दिखेगा ये 360 रोटेट वाला जो आजकल चल रहा है, वीडियो बनाते हैं जिसमें ये लेते हैं आपसे 50 रुपीज़ और ये आपका एक वीडियो बना के देते हैं, आप ही के मोबाइल से बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने भी बनवाया क्योंकि ना यूनिक लग रहा था। यूनिक नहीं है सॉरी, हम लेट हो गए शायद इसको बनाने में, तो हमें दिख गया सामने तो हमने भी ट्राई किया, बड़ा मज़ा आया इसको बना के।
ਫੁੱਲ ਕੋਈ ਬਲੈਤ ਵਾਲਾ ਲੈ ਗਿਆ, ਉੱਡਦਾ ਮੈਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿਆਰੀਆਂ ਨੀ ਬੱਤੀਏ ਕਬੂਤਰੀਏ।
चलिए अब मैं आपको घुमाती हूँ इसका आउटर एरिया और बाहर कौन कौन सी शॉप्स हैं। अगर आप सिंपल स्नैक्स आइसक्रीम खाने के लिए आना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगी ये सारी शॉप। मैं आपको घुमाती हूँ इसका आउटर एरिया और बाहर कौन कौन सी शॉप्स हैं। अगर आप सिंपल स्नैक्स आइसक्रीम खाने के लिए आना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगी ये सारी शॉप। चाय की दुकान यहाँ पे आपको मिलेगी, टोकन लेके आप यहाँ से ले सकते हैं। ये इसका पूरा बाहर का इंटीरियर है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये पूरा प्योर वेज रेस्टोरेंट है, यहाँ पे आपको नॉन वेज नहीं मिलेगा। तो नॉन वेज लवर्स के लिए थोड़ा सा सैड पार्ट है यहाँ पे, बट वेज लवर्स के लिए ये एक डिलाइटफुल प्लेस है।
अभी आप यहाँ पे देखिए कि बच्चों के लिए घूमने वाली गाड़ी आप उनको बिठा सकते हैं। फिर आपको दिखेगी यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी चीज़ जो कि है फ़िश स्पा। फ़िश स्पा हमने कराया था और इसका डिटेल वीडियो मैंने डाल दिया है। अगर आप फ़िश स्पा कराते हैं तो वो वीडियो एक बार ज़रूर देख लें। ये देखिए यहाँ पे इसका जो रेट था वो आपको 150 में आपको मिल जाएगा और 15 से 20 मिनट्स तक वो आपको बैठने के लिए देते हैं। एक परफेक्ट वीकेंड रहने वाला है आपका अगर आप यहाँ पे आते हैं तो 2-3 घंटे आपको यहाँ पे लगेंगे। देखिए बाहर जैसे मिल्क शेक और ये आइसक्रीम की दुकानें भी आपको दिखती हैं, ये गाड़ी वगैरह भी आपको दिख जाएंगी बच्चों के लिए। Then comes the beautiful fountain area. यहाँ पे आप अपनी वीडियोस बना सकते हैं और अपनी फैमिली के साथ बैठ के अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। आगे ना आपको बहुत सुंदर एक चीज़ बताऊंगी, और जो कि Old Rao ने क्या किया है कि यहाँ पे एक मन्नत ढाबा भी है, बसंत ढाबा भी है, 2-3 ढाबे हैं। वहाँ पे ना कैमल राइड और हॉर्स राइडिंग होती थी, लेकिन यहाँ पे ना आपको सब मिलेगा। ऐसे यहाँ पे देखिए ये झूले वगैरह भी इन्होंने यहाँ पे लगा दिए हैं, कितना प्यारा लग रहा है यहाँ पे। इस ढाबे पे ना आपको सारा कुछ मिल जाएगा, हॉर्स राइडिंग हो जाएगी, बच्चों के लिए भी हो जाएगा, बड़ों के लिए भी आगे चल के मैं बताने वाली हूँ, वीडियो में बने रहिए क्योंकि ये सारा तो बच्चों के लिए हो गया, आपके लिए क्या है तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए कि आप लोगों के लिए क्या है। और ये देखिए यहाँ पे इस तरह से बच्चों के लिए, और आगे कुल्फ़ी वाला भी है साइड में अगर आपने देखा होगा। और बच्चों के लिए यहाँ पे क्रिकेट खेलने के लिए बॉल जो है अपने आप आती है, वो भी बना के रखा हुआ है। कुछ चार्जेस हैं इनके, अगर आप खेलना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आके एंजॉय कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं इस सेक्शन में जहाँ पे आपको ये ट्रैक्टर वाली वाइब मिल जाएंगी, थोड़ा देसी वाली वाइब मिल जाएगी। ये ट्रैक्टर खड़ा हुआ है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे चढ़ के आप इस पे फ़ोटो खिंचा सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके कोई चार्जेस नहीं है। Then आगे चल के आप देखेंगे कि ये बग्घी भी है जिसमें आप बैठ सकते हैं और ये आपको एक राइड करा देगी आराम से। ये देखिए आगे मैं आपको दिखा रही हूँ, कैमल राइड आपको यहाँ पे करने को मिलेगी।
Then comes आगे आपको हॉर्स राइडिंग भी आपको यहाँ पे करने को मिलेगी। कभी-कभी ऐसा हो जाता है ना कि बच्चों के लिए तो हो गया झूले वगैरह, then हम लोग के लिए यहाँ पे ये camel riding, horse riding, then कुछ फ़ोटो सेशन वगैरह, यही काफ़ी रहता है एक वीकेंड को परफेक्ट बनाने के लिए। तो ये सारा कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ये देखिए यहाँ पे ये खड़ी हुई है एक बाइक, इसके कुछ चार्जेस थे I guess ATV bike के कुछ 50 रुपीज़ का ये यहाँ पे बैठने के लिए फ़ोटो लग रहा था। तो अगर आप चाहते हैं ATV bike पे जो कि डेजर्ट में चलती है, ये भी आपको यहाँ पे मिलेगी देखने के लिए। Beautiful interior, it was beautiful evening. और ऊपर से शाम का समय था, लाइटिंग अलग ही जगमगा रही थी, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एंड फाइनली हमें टाइम मिल गया, मतलब कि हम भी यहाँ पे फ़ोटो खिंचाएँ, क्योंकि बहुत सारे लोग छोड़ ही नहीं रहे थे, आ ही जा रहे थे बाइक पे फ़ोटो खिंचाने के लिए। तो हमने भी यहाँ पे बाइक पे बैठ के फ़ोटो खिंचाया। हमने बुक कर लिया था फ़िश स्पा का स्लॉट और हमारा टाइम हो गया था और यहाँ पे वंश ने कराया था फ़िश स्पा और यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो गाइज़ ये था मेरा वीडियो Old Rao का, कैसा लगा आपको? और वीकेंड पे आप यहाँ पे आते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको कैसा लगा, यहाँ का फूड कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुद से प्यार कीजिए। Bye bye, take care.